Hello, welcome to your teacher classes. और आज हम लोग बच्चों प्रश्नावली पंद्रह दशमलव एक का क्वेश्चन नंबर सात से बनाएँगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सात है, छह मीटर गुना चार मीटर माप वाली एक दीवार में तीन मीटर गुना दो मीटर माप वाले एक दरवाजे का एक चौखट लगाया जाना है, ठीक है। यदि एक वर्ग मीटर दीवार पेंट करने का खर्च तीन दशमलव पांच शून्य यानी साढ़े तीन रुपया हो तो पूरी दीवार पर पेंट कराने का खर्च ज्ञात करें, ठीक है। तो यहां पर देखिए छह गुना चार यानी कि ये एक आयत का माप, आयत के जैसा दीवार है और ये दरवाजा जो भी आयत का आकार होता है तीन मीटर गुना दो मीटर। तो सबसे पहले क्या करेंगे बच्चों हम लोग, दीवार का क्षेत्रफल, ठीक है, यानी जो आयत है हम उसका क्षेत्रफल निकाल लेंगे। तो ये कितना है, छह मीटर है लंबाई। तो हमें पता है क्षेत्रफल का सूत्र क्या होता है बच्चों, लंबाई गुना चौड़ाई, ये हमें पता है। आयत के क्षेत्रफल का सूत्र ये होता है, ठीक है। तो दीवार का क्षेत्रफल कितना हो जाएगा, लंबाई है हमारा छह मीटर, तो छह मीटर गुना चौड़ाई कितना है बच, बच्चों हमारा चार मीटर, तो ये हो गया चार मीटर, ठीक है। तो ये हमारा कितना आ गया बच्चों, छह चौका चौबीस मीटर स्क्वायर। ये हमारा आ गया दरवा दीवार का क्षेत्रफल, यानी हमने पूरा दीवार का क्षेत्रफल निकाल लिया जो कि एक आयत है। अब दरवाजे का क्षेत्रफल जो कि एक आयत है वो कितना है बच्चों, तीन, लंबाई है तीन मीटर और चौड़ाई है दो मीटर। तो हम निकाल लेंगे दरवाजे का क्षेत्रफल, तीन मीटर गुना दो मीटर बराबर कितना हो गया बच्चों, छह मीटर स्क्वायर, तीन दूनी छह मीटर स्क्वायर, ठीक है। अब देखिए बच्चों, बचे हुए दीवार का क्षेत्रफल यानी पूरी दीवार में हमने दरवाजा लगा दिया, तो दरवाजा तो हमें पेंट नहीं करना है, पेंट क्या करना है, जो दीवार बच गया। तो उसके लिए क्या करेंगे हम, बची हुई दीवार का क्षेत्रफल निकालने के लिए पूरे दीवार में से जो कि हमारा क्षेत्रफल है चौबीस मीटर स्क्वायर, उसमें से हम घटा देंगे दरवाजे का क्षेत्रफल यानी छह मीटर स्क्वायर। चौबीस में से हम छह घटा दिए तो कितना हो गया बच्चों हमारा अठारह मीटर स्क्वायर। ये हमारा निकल गया बचे हुए दीवार का क्षेत्रफल। अब क्या करना है बच्चों, बहुत ही आसान है। एक यहां पर देखिए प्रश्न में दिया हुआ है एक वर्ग मीटर, ठीक है, एक वर्ग मीटर का खर्चा साढ़े तीन रुपया है, ठीक है। तो एक मीटर वर्ग यानी वन मीटर स्क्वायर, एक मीटर वर्ग का खर्चा कितना है बच्चों, साढ़े तीन रुपया है, ठीक है, साढ़े तीन रुपया है। तो अठारह मीटर स्क्वायर दीवार का खर्च कितना होगा, हम गुना कर देंगे, ठीक है, तीन रुपया पचास पैसे में हम अठारह से गुना कर देंगे। चलिए हम लोग इसको गुना करके देखते हैं, तीन दशमलव पांच शून्य में अठारह से, ठीक है, आठ शून्य शून्य, आठ पचे चालीस, चार लगा हाथ में, आठ तिरिका चौबीस, पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस। चलिए बच्चों, हम लोग प्रश्न नंबर आठ देखते हैं। प्रश्न आठ है, एक तार आयत की आकार का है, इसकी लंबाई 50 मीटर और चौड़ाई 30 मीटर है, ठीक है। यदि उसी तार को दोबारा मोड़कर एक वर्ग बनाया जाता है तो प्रत्येक भुजा की माप क्या होगी, ठीक है। यह भी ज्ञात कीजिए कि किस आकार का क्षेत्रफल अधिक होगा। तो इस प्रश्न को हल करने के लिए पहले मैं एक एग्जाम्पल से इस प्रश्न को समझाती हूँ, फिर हम लोग इस प्रश्न को हल करेंगे, ठीक है। देखिए, मैंने यहाँ पर एक तार लिया और एक तार का आ, मैंने क्या बनाया है, आयत बना दिया, ठीक है। एक तार का मैंने क्या किया है, एक आयत बनाया जिसकी लंबाई पांच मीटर है और चौड़ाई तीन मीटर है, ठीक है। तो इसकी लंबाई पांच मीटर है तो इसके सामने वाले भुजा आयत की लंबाई भी पांच मीटर होगी और इसकी चौड़ाई तीन मीटर है तो इस भुजा की भी चौड़ाई क्या होगा बच्चों, तीन मीटर होगा, ठीक है। अब देखिए बच्चों, इसका परिमाप यानी आयत का परिमाप क्या होगा, परिमाप क्या होता है, चारों भुजाओं का जो माप होता है जोड़, वो उसका परिमाप होता है। हम इसको सूत्र से भी निकाल सकते हैं और जोड़ कर भी निकाल सकते हैं। जैसे इन चारों भुजा को अगर हम जोड़ देते हैं, ठीक है, पांच प्लस पांच तीन प्लस तीन, हमने चारों भुजा को जोड़ दिया जो कि मीटर में है, तो पांच पांच दस और तीन तीन छह सोलह, ये आ गया हमारा सोलह मीटर, ठीक है। अगर हम सूत्र से इसको निकालें तो आयत का परिमाप का सूत्र क्या होता है बच्चों, दो गुना लंबाई जोड़ चौड़ाई, ये होता है हमारा आयत का परिमाप का सूत्र। तो दो गुना लंबाई कितना है बच्चों हमारा पांच और चौड़ाई कितना है तीन, तो ये हो गया दो गुना पांच या तीन आठ, और ये हो गया आठ दूनी सोलह मीटर, ठीक है। तो हमने इस आयत का परिमाप जोड़कर निकालिए, चाहे सूत्र से निकालिए, वो एक ही आएगा, ठीक है। अब क्या करना है बच्चों, इसी तार को जिसकी लंबाई पांच मीटर और तीन मीटर चौड़ाई दी गई है, इसी तार को हम खोल देंगे और खोलकर क्या करेंगे बच्चों, हम एक वर्ग बनाएंगे। क्या बनाएंगे, वर्ग। अब हमारी तार का जो पूरा माप है, यानी पूरा तार जो है वो आपका कितना बड़ा है बच्चों, सोलह मीटर का आपका तार है। आपका तार जो है, जो आयत बना है वो सोलह मीटर का है, ठीक है। यानी जो हम वर्ग बनाएंगे वो भी सोलह मीटर चारों भुजाओं का माप होगा, ठीक है। जो हम वर्ग बनाएंगे उस चारों भुजा का माप जो होगा वो सोलह मीटर ही होगा, क्योंकि तार हमारे पास सोलह मीटर है और उसी सोलह मीटर का हमें क्या करना है बच्चों, वर्ग बनाना है, ठीक है। यानी इस सोलह मीटर को हमें चार भुजा बनानी है, ठीक है। इस सोलह मीटर तार का हमें चार भुजा बनाना है, यानी चार भुजा बनाना, यानी हम सोलह में अगर चार से भाग दे दे तो चार चक्के सोलह आ जाएगा, आ जाएगा हमारा। यानी कि ऐसा वर्ग हम बनाएंगे जिसकी चारों भुजा जो हो बच्चों क्या हो, चार मीटर हो। तो चार मीटर चार मीटर, चार मीटर और यह हो गया चार मीटर। अगर आप इन चारों को जोड़िए, यानी हम वर्ग का अगर परिमाप निकालें जोड़कर, तो चार जोड़ चार जोड़ चार जोड़, यह हो गया हमारा सोलह मीटर। और अगर हम सूत्र से निकालें तो वर्ग का जो परिमाप का सूत्र होता है वह होता है आ, कितना होता है बच्चों हमारा, सॉरी, चार गुना भुजा। कितना होता है सूत्र हमारा? चार गुना भुजा। तो चार गुना भुजा कितना है हमारा? चार। तो ये हो गया चार चक्के सोलह मीटर। देखा आपने, उसी तार को हमने जब वर्ग बनाया तो हमारा यह एक भुजा चार मीटर का आया, ठीक है। तो ये हो गया कि अगर एक ही तार है और वह पहले आयत है और उसे हमें फिर उसी तार को वर्ग बनाना है, तो हमें क्या ध्यान रखना होगा कि हमारा जो परिमाप होगा वह दोनों का बराबर होगा। यानी जो आयत का परिमाप है और वर्ग का परिमाप है वो क्या होगा, बराबर ही होगा। तो इस तरह के प्रश्न को हल करने के लिए हम क्या करेंगे, यहां पर लंबाई और चौड़ाई दी गई है, तो हम यहां पर लिखेंगे बच्चों आयत का परिमाप, क्या आयत का परिमाप बराबर, यानी वह बराबर होगा किसके परिमाप के, वर्ग के, वर्ग के परिमाप का, ठीक है, वर्ग के परिमाप का बराबर होगा। यानी आयत का परिमाप बराबर होगा वर्ग के परिमाप से, ठीक है। तो आयत का परिमाप का सूत्र क्या होता है बच्चों, आयत के परिमाप का सूत्र होता है दो गुना लंबाई जोड़ चौड़ाई, ठीक है। ये हो गया आयत के परिमाप का सूत्र। और वर्ग के परिमाप का सूत्र क्या होता है बच्चों, चार गुना भुजा, ये होता है चार गुना भुजा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे हमने परिमाप दोनों का बराबर कर दिया। क्या किया बच्चों, दोनों के परिमाप को बराबर कर दिया, क्योंकि मैंने आपको यहाँ देखिए एग्जाम्पल से समझाया है कि एक ही तार का जब आयत होगा और वर्ग होगा तो दोनों का परिमाप बराबर होगा, तो मैंने यहाँ दोनों की परिमाप को बराबर कर दिया। प्रश्न में क्या कह रहा है कि वर्ग बनाया जाता है तो प्रत्येक भुजा की माप क्या होगी, हमें भुजा निकालना है वर्ग का, ठीक है। लंबाई कितनी दी गई है बच्चों हमारी, 50 मीटर और चौड़ाई 30 मीटर। हम क्या करेंगे, लंबाई और चौड़ाई को यहाँ रख देंगे। तो दो गुना लंबाई कितना है हमारा 50 मीटर और चौड़ाई कितना है बच्चों हमारा 30 मीटर, बराबर चार गुना भुजा, ठीक है। अब हम इसको हल करके भुजा का माप निकाल लेंगे। ये कितना हो गया, 50 और 30 80 हो गया, दो गुना अस्सी बराबर चार गुना भुजा।
यह कितना हो गया? 160 बराबर चार गुना भुजा, ठीक है, हुआ। तो भुजा क्या हो जाएगा बच्चों हमारा? भुजा हो जाएगा 160 बटे चार, ठीक है। तो ये किससे कट गया? चार, यानी 40 से, तो यह आ गया हमारा 40 मीटर। तो हमारा जो भुजा यानी प्रत्येक भुजा का जो माप है वह कितना आ गया बच्चों? 40 मीटर। भुजा हमने निकाल लिया, यानी एक भुजा का माप निकाला 40 मीटर और चारों भुजा का माप क्या होगा? 40 मीटर ही होगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर आप परिमाप दोनों का ज्ञात कर सकते, तो हमने भुजा इस तरह से निकाल लिया। अब प्रश्न कह रहा है यह भी ज्ञात कीजिए कि किस आकार का क्षेत्रफल अधिक होगा, किस आकार का क्षेत्रफल अधिक होगा, ठीक है। तो आयत का क्षेत्रफल कितना हो जाएगा बच्चों, हम लोग निकाल लेंगे आयत का क्षेत्रफल। आयत का क्षेत्रफल कितना होगा? लंबाई गुना चौड़ाई, लंबाई गुना चौड़ाई, ठीक है। लंबाई कितना है? 50 मीटर और चौड़ाई कितना है? 30 मीटर। तो यह हो जाएगा बच्चों पांच तिरिक का पंद्रह और दो गो शून्य, पंद्रह सौ मीटर स्क्वायर, ठीक है। वर्ग का क्षेत्रफल अब निकाल लेते हैं हम। वर्ग का क्षेत्रफल, वर्ग का क्षेत्रफल हो जाएगा कितना बच्चों? भुजा गुना भुजा, भुजा गुना भुजा, ये है वर्ग के क्षेत्रफल का सूत्र। तो भुजा कितना है हमारा? 40 मीटर वर्ग का, ठीक है। तो 40 मीटर गुना 40 मीटर, ये कितना हो गया? चार चक्के सोलह और दो शून्य, सोलह सौ मीटर स्क्वायर। तो बच्चों इससे क्या हमें पता चला कि वर्ग का जो क्षेत्रफल है वो ज्यादा है, ठीक है। वर्ग का क्षेत्रफल क्या है बच्चों? ज्यादा। प्रश्न में पूछा है किस आकार का क्षेत्रफल ज्यादा होगा, तो वर्ग का क्षेत्रफल 1600 मीटर स्क्वायर है, यह ज्यादा होगा। चलिए बच्चों अब हम लोग प्रश्नावली 15.1 का प्रश्न 9 बनाएंगे, ठीक है। प्रश्न 9 है, एक आयत का क्षेत्रफल एक वर्ग के क्षेत्रफल के बराबर है, ठीक है, यानी आयत का क्षेत्रफल वर्ग के क्षेत्रफल के बराबर है। यदि आयत का क्षेत्रफल कितना है बच्चों? 3600 वर्ग सेंटीमीटर हो, तो वर्ग की भुजा ज्ञात कीजिए। तो सबसे पहले जब भी कोई, जब भी किसी प्रश्न में इस तरह का दिया हो कि दो क्षेत्रफल एक दूसरे के बराबर है या दोनों का परिमाप आयत या वर्ग या जो भी दिया उसका परिमाप बराबर है, तो हम इस तरह से उसको बराबर करके लिख लेंगे, ठीक है। आयत का क्षेत्रफल बराबर है वर्ग के, वर्ग का क्षेत्रफल के, ये प्रश्न में दिया हुआ है, दोनों का क्षेत्रफल बराबर है। अब देखिए यहाँ कह रहा है आयत का क्षेत्रफल कितना दिया है, 36, ठीक है, 3600 वर्ग सेंटीमीटर। तो हम यहाँ लिख देंगे 3600 सेंटीमीटर स्क्वायर हम लिख सकते हैं, इस तरह से लिख देंगे। वर्ग का क्षेत्रफल कितना होता है बच्चों?
वर्ग का क्षेत्रफल क्या होता है? वर्ग का क्षेत्रफल का जो सूत्र होता है वो क्या होता है? भुजा गुना भुजा, ठीक है। वर्ग का क्षेत्रफल का सूत्र क्या होता है? भुजा गुना भुजा, और यह जो बराबर का चिन्ह है हम इस तरह से लिख देंगे, ठीक है। वर्ग का क्षेत्रफल का हमने सूत्र लिख दिया और आयत का क्षेत्रफल हमें इतना 3600 सेंटीमीटर स्क्वायर दिया हुआ है, ठीक है। अब क्या करेंगे, यह भुजा गुना भुजा कितना होता है? भुजा स्क्वायर होता है। हम भुजा स्क्वायर को इधर लिख लेते हैं, ठीक है। भुजा स्क्वायर हमने इधर लिख लिया बराबर 3600 सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। अब क्या करेंगे, भुजा कितना हो जाएगा बच्चों, जब हम यह स्क्वायर हटाते हैं तो हमारा जो सामने वाला संख्या होता है बराबर की, वो आ जाता है अंडर रूट के अंदर 3600 सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। अब यह किसका अंडर रूट है, किसका है ये? तो यह 60 का है, किसका है? 60 का, ठीक है। तो भुजा हमारा क्या आ जाएगा बच्चों, जब हम यह अंडर रूट हटाएँगे तो भुजा आ जाएगा हमारा 60 मीटर, ठीक है, सेंटीमीटर, सॉरी सेंटीमीटर, 60 सेंटीमीटर। इसको फिर से लिख दीजिए आप 60 सेंटीमीटर, ठीक है। क्या लिख देंगे हम? 60 सेंटीमीटर। सेंटीमीटर स्क्वायर है तो एक जब अंडर रूट हटेगा तो ये सिर्फ सेंटीमीटर बाहर आएगा, ठीक है। और 3600 का जब ये अंडर रूट हटेगा तो कितना आ जाएगा? 60, ठीक है। जब हम 60 में 60 से गुना करेंगे तो कितना आता है बच्चों हमारा? यह आता है 3600। तो ये आ गया हमारा उत्तर। भुजा कितना होगा? 60 सेंटीमीटर।